देखिए आज हम बनाएंगे परवल का घरवा तो परवल एकदम ताजे तोड़ रहे हैं खेत में से लगा हुआ है देखिए कितना अच्छा से खर रहा है और ताजे का भरवा बनाएंगे तो बहुत अच्छा और टेश्टी बनता है कहां कि अब मुलाय होता है और दुकान से हम लोग मार्केट से लाते हैं तो पर दिन का मार्केट में होता है तो नहीं अच्छा से इसे हम लोग को छिलने में परसानी होती है और यह भरका है एक दम ताजा तो इसे छिलने में भी बहुत अराम से यह छिल जाएदा उपर का इस कि हैं लगाया उसमें से तोड रहे हैं घड़ेंगे अभी है चील लेता है इसका चील का अराव मुख्ण से उतार जा रहा है क्हाएं कि आये टाजा है यह सुखा होता दो दिन पहले का यह नहीं पहले का तो इसका छीलका उतार नहीं उतार पाता है इसको छीलके बनाने में रहता है वो सोफ्ट और मुलायम हो जाता है अब छीलका नहीं हटाएंगे तो ताइट जैसे लगता है खाने में भी तो इसका हम छिलका सब ऐसे ही, जितना हमें बनाना है उसका उदार लेंगे। अब ये पूरा छिल गया है जो इसका वीज है वह हम निकाल लेंगे अंदर से, वीज भी ज्यादा टाइट नहीं हम लाएम है, उसी मसाले में से हम निला कर बनाएंगे。 तो यह कलोजी वाला मसाला है पजोरन जी से बोलते हैं इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो पहले हम इसे तावे गरम कर लिए हैं तावे पे भून लेंगे इसे महीन सा पीस लेंगे और यह प्याज है इसमें डालने के लिए और मीच का खटाई यह खटाई आप जरू डालिएगा मीच की खटाई आपके पास ना हो तो इसे आंक्चूर काउड़ा डालना क्यूंकि आंक्चूर काउड़ा से थोड़ा खटापन आता है तो टेस्ट अच्छा लगता है इसका इसमें लहसुन भी है प्याज भी है और गरम मसाला भी है और जो हम ताए पर भूल लिए है उसे पीच लिए है और इसका बीज है वह भी इसी महम में लाएंगे नमक मीर्चा की सवादमसा जितना आप मीर्चा चटपटा खाते हो अब उसी हिसाफ से डालिएगा इसमें सब मसाला इसका पेश्ट तयार है आप चाहे तो इसमें प्याज को और मसाले को स में इसी तरह बनाएंगे इसो को सिसमें बोखते हैं तब की जाता है तो इसमें श WhatsApp जगलते हैं वर्वल के और इसमें वहन होता है पर की सब्सक्राइब कर्ण दीनीमेना ले इसके हैं और नहीं में रखना है है और उप्ण 25 तार आना से चलता है कर्मी के मौसमम्हाःग्भ खराब नहीं होता है इसमें नमक डालेंगे स्वाद अंसार जो मसाले थे तावल पर बोने थे पच्छोरन भी टाल दे रहा है अपि अच्छे तरह से हम इसे मिक्स कर लिया है अभी इसमें देखिए बीज निकाल दिया है और इसमें भीज नहीं नीकाली एए तो दो जगर वुक्राल की ज़गर आङ रहेगे हम बीज निकाल दिये हैं हम भी बया देंगे जब भर चुका है अब यह कराई में तेल डाल दिये हैं जरम हो गया है इसे हम श्लो गैस पहीं पकाएंगे नहीं तो यह जल जाएगा तो यह धीरे धीरे पकता रहेगा कि इतना यह परवल है अब रख देंगे इसमें कराई में अब कराई में हम रख देंगे इसे हमें स्लो गैस तहीं पकाना है धीरे धीरे यह पक जाएगा अब इसमें जितना है वो सभी को डाल देंगे कि उसकाएं की ज्यादा है यह परवल तो हमारी जो कराई है वो भर जाएगे इसे इसके उपर भी रख देंगे और इसे ढख देंगे रखने से यह होगा कि भाप से पक जाएगा जो उपर का है अब इस थाली से ढख दिये हैं अब इसे हम पलट लेते हैं कितने अच्छी तरह से भाप से पक गया है तो इसे पलट के फिर एक बार इसे ढखेंगे और अच्छी तरह से पक जाएगे देखने में प्लेट में निकाल लेते हैं कि देखने में बहुत अच्छा है और खाने में बहुत टेश्टी बना हुआ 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 इसे आप पराठे या पूरी अच्छे पाती के साथ खा सकते हैं